Hello everyone, welcome to ASPOINT_PCS, myself Chandan Prasad. आज के इस सेशन में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जनवरी 2019 से जुलाई 2019 के जो झारखंड से रिलेटेड करंट अफेयर्स है उसके लेसन 2 को। लेसन 1 हमने ऑलरेडी आपको प्रोवाइड किया है, अगर उसे अभी तक आपने नहीं देखा है तो उसे जरूर देखिएगा, उसका लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सेशन स्टार्ट होने से पहले आपको इन्फॉर्म कर दें हमारे नोट्स के रिगार्डिंग और जो स्टडी मटेरियल है उसके रिगार्डिंग। तो आपको जेपीएससी और जेएसएससी के रिगार्डिंग दोनों मटेरियल अवेलेबल है, जिसमें कि आपका पीटी और मेंस के लिए, साथ ही आपका जो भाषा एवं साहित्य पेपर है उसके कुछ सब्जेक्ट के जैसे कि हिंदी और इंग्लिश दोनों अवेलेबल हो गए हैं, आप उसे भी ऑर्डर कर सकते हैं। साथ ही आपका करंट अफेयर्स और जीके जीएस और अदर जो सेगमेंट इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिस सेट है, वो सारे उपलब्ध हैं। JSSSCGL जो कि अभी आपका चल रहा है तो उसके लिए आप कंप्लीट स्टडी मटेरियल ले सकते हैं, जिसके अलावा आपको कहीं से और स्टडी करने की जरूरत नहीं है, सारे सिलेबस के अकॉर्डिंग बनाए गए हैं। उसी तरह आपका जेपीएससी के लिए भी कंप्लीट पीटी और मेंस के according to syllabus to the point आपका सारा चीज़ बनाया हुआ है पीटी और मेंस के लिए। साथ ही इसके पेन ड्राइव भी कोर्सेज अवेलेबल है, आप उसे भी परचेस कर सकते हैं। उसके लिए आपका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर ONLINE STORE में जाके आप वहाँ से डायरेक्ट किसी भी जो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप उसे परचेस कर सकते हैं। साथ ही इस नंबर पर कांटेक्ट कीजिए, आपको सारा डिटेल मिल जाएगा और वहाँ से भी आप ऑर्डर कर सकते हैं। आज के सेशन का फर्स्ट वीडियो हम लोग चलिए स्टार्ट करते हैं। जो फर्स्ट करंट अफेयर्स है उसको हम लोग देखते हैं। फर्स्ट है आपका जो बजट इस पर पेश किया गया था रघुवर दास जी के द्वारा, तो उनके उससे रिलेटेड हम लोग सारे फैक्ट को देखते हैं। एक्चुअली ऑलरेडी हमने इस पर एक अलग से वीडियो सिर्फ बजट झारखंड बजट 19-20 का अलग से हमने वीडियो बनाया हुआ है, अगर उसे आपने नहीं देखा है तो उसे जरूर देखिएगा, इसका लिंक दिया हुआ है। तो चलिए हम लोग इसमें हम लोग क्विक रिवीजन करेंगे कि जो इस बार बजट झारखंड का पेश किया गया था उसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट है जो कि हमको याद रखना है। क्योंकि बजट है तो बजट में इसका कोई उपाय नहीं है, कोई इसका सॉल्यूशन नहीं है, सिर्फ फैक्ट रहता है और फैक्ट को सिर्फ याद करना है आपको। तो इस बार जो बजट जो पेश किया गया था विधानसभा में, झारखंड विधानसभा में 22 जनवरी 2019 को बजट पेश किया गया। वित्त वर्ष, वित्त वर्ष का मीनिंग आपको हम पहले बता चुके हैं कि वित्त वर्ष होता क्या है, 19-20 के लिए, जो कि इस बार कुल बजट जो था आपका पचासी हजार चार सौ उनतीस रुपए है। अब ये पचासी हजार चार सौ उनतीस रुपए में आपको पता है कि जो बजट पेश किया जाता है उसमें दो तरह के व्यय होते हैं शामिल, एक राजस्व व्यय होता है और एक आपका पूंजीगत व्यय।
क्लियर है? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और एक आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर। चार सौ उनतीस का टोटल था। इसमें आपका दो सेगमेंट में हम लोग बांट देते हैं आपका, एक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और एक आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर, पूंजीगत व्यय और राजस्व व्यय, कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो इनके लिए दोनों के लिए जो अमाउंट आवंटित है वो इस प्रकार है। राजस्व व्यय के लिए पैंसठ हजार आठ सौ तीन करोड़ रुपए और जो पूंजीगत व्यय के लिए जो अमाउंट यहाँ पर दिया गया है खर्च करने के लिए वह है आपका इस बजट में उन्नीस हजार छह सौ छब्बीस करोड़ रुपए। क्लियर है? तो ये आपका बजट का जो एक तरह से इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायरेक्ट एग्जामिनेशन में इस चीज़ को पूछा जाता है। हर बार बहुत सारे एग्जामिनेशन में देखिएगा ये डायरेक्ट पूछा जाता है कि इस बार का टोटल बजट कितना था। क्लियर है? उसमें राजस्व व्यय कितना था और पूंजीगत व्यय कितना था। आपको बता दें जो इस बार वित्त मंत्री के रूप में, चूंकि मुख्यमंत्री के तौर पर वित्त भार जो है मुख्यमंत्री के पास ही है, रघुवर दास के पास ही है, इसीलिए वो बजट खुद पेश करते हैं। इस बार उनका ये लगातार उनके सेशन का, चूंकि जब विधानसभा चुनाव हुआ था 2014 के बाद, तो उस समय से उनका ये लगातार पांचवा बजट है और ये अब तक का झारखंड का सबसे बड़ा बजट है। जब से ये झारखंड बना है तब से अब तक का सबसे बड़ा बजट है। अब बात करते हैं जो वित्तीय वर्ष में चूंकि कुछ वृद्धि दर वगैरह से संबंधित पूछा जाता है और एक जीएसडीपी पे, तो इस बजट में जो जिक्र किया गया था वृद्धि दर के बारे में उसको हम लोग देखते हैं। उन्नीस बीस के लिए जो वृद्धि दर दर्ज किया गया है 8.73 वर्तमान मूल्यों पर, और जो प्रति व्यक्ति आय बताया गया है तिरासी हजार पाँच सौ तेरह रुपए। पिछले साल के मुकाबले इस बार देखिएगा कुछ इंक्रीज हुआ है प्रति व्यक्ति आय, झारखंड के लोगों का प्रति व्यक्ति आय। प्रति व्यक्ति आय कैसे हम लोग कैलकुलेट करते हैं, कुल जो राज्य का आय है उसको डिवाइड कर देते हैं कुल जनसंख्या से, झारखंड की जो जनसंख्या है, तो हमको प्रति व्यक्ति आय मिलता है। यहाँ पर देख सकते हैं इंक्रीमेंट हुआ है 8.73 का। आप देख सकते हैं 18-19 में छिहत्तर हजार आठ सौ छह रुपए था और 17-18 में आपका सत्तर हजार सात सौ अट्ठाईस रुपए था। मतलब कि ये हर साल इंक्रीज कर रहा है। भले ही झारखंड में बहुत ज़्यादा गरीबी है, लेकिन आप देखिएगा हमारे जो डाटा दिया हुआ है ऑफिशियल है, फिर भी आप देखिए इसमें थोड़ा इंक्रीमेंट हर साल वृद्धि हो ही रहा है। इस साल जो 19-20 में वृद्धि था 8.73 रहा है। अब बात करते हैं जीएसडीपी के बारे में, जो राज्य का सकल घरेलू उत्पाद है उसके बारे में। स्थिर मूल्य पर 19-20 का जो बताया गया है इस बजट में वो दो लाख छत्तीस हजार आठ सौ छियासठ करोड़ रुपए है, और जो पिछले साल जो वित्तीय वर्ष में जो था आपका दो लाख इक्कीस हजार पाँच सौ सतासी करोड़ रुपए था। मतलब कि इस बार जो वृद्धि दर रहा है जीएसडीपी में प्रति जो पहला पॉइंट था वृद्धि दर का, वो प्रति व्यक्ति आय में था। बहुत सारे स्टूडेंट इसमें कंफ्यूजन करते हैं। जो फर्स्ट था आपका प्रति व्यक्ति आय के लिए वृद्धि दर दो दर्ज किया गया था 8.73 प्रतिशत था। दूसरा जो है आपका जीएसडीपी में जो इस बार का जी वृद्धि दर रहा है वो 6.9 प्रतिशत रहा है। जीएसडीपी जो था आपका राज्य का वो 19-20 में दो लाख छत्तीस हजार आठ सौ छियासठ करोड़ रुपए अनुमानित किया गया, जो कि वित्तीय वर्ष पिछले साल के मुकाबले मतलब कि 18-19 के मुकाबले ये 6.9 प्रतिशत अधिक है, क्योंकि 18-19 वित्तीय वर्ष में दो लाख इक्कीस हजार पाँच सौ सतासी करोड़ रुपए था। क्लियर है? तो बस इतना ही हम लोग इस पर डिस्कस करेंगे। अब इसमें क्या इंपॉर्टेंट होता है जो एग्जाम में पूछा जा सकता है, वो उसके लिए आपको पूरा डिटेल में वीडियो जो आपका है झारखंड करे जो बजट का, उसे आप जरूर देखिएगा। उसका डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक दिया हुआ है, उसमें जो घोषणाएं होती है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उसे आप जरूर देखिएगा। आज के वीडियो में, आज के लेसन में जो आपका सेकेंड करंट अफेयर्स है, पद्म भूषण अवार्ड जो मिला हुआ है झारखंड के कुछ लोगों का, जो पद्मश्री 2019, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। कौन किसे किसे पहले मिला हुआ है उसे हम लोग देख लेते हैं। इसमें जो सबसे प्रमुख था आपका कड़िया मुंडा का जो पद्म भूषण मिला हुआ है, जो कि एक सांसद थे, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल में। सबसे पहले कितने लोगों को मिला हुआ है उसे हम लोग देख लेते हैं। चार हस्तियों को, चार लोगों को पद्मश्री 2019 में मिला है, भारत सरकार के द्वारा यह घोषणा किया गया था। और वो चार लोग कौन-कौन हैं तो आपको बता दें, राजनीति से जुड़े हुए व्यक्ति जो एक सांसद है खूंटी के, खूंटी के सांसद इस बार वो चुनाव नहीं लड़े, उनके जगह अर्जुन मुंडा लड़े और वो चुनाव जीते थे, इसको ध्यान में रखिएगा। 2014 से पहले आपको, सॉरी 2014 में जो विधान, सॉरी लोकसभा चुनाव हुआ था उसमें कड़िया मुंडा ही वहाँ के सांसद थे। इस बार जो 2019 में हुआ कड़िया मुंडा नहीं लड़े, उनके जगह अर्जुन मुंडा लड़े और वो जीते भी थे, और जो अभी जनजातीय कैबिनेट में जनजातीय मामले के मंत्री हैं। दूसरा जो मिला हुआ है डॉक्टर हैं ये आपका डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी को, उन्होंने जो समाज में जो सेवा दी है, एक तरह से जो एक चिकित्सीय कार्य किए हैं वो बहुत ही उल्लेखनीय था, इसलिए उन्हें यह अवार्ड मिला हुआ है। तीसरा जो अवार्ड मिला था, सॉरी पद्मश्री मिला हुआ है आपका जमुना टुडू को, पर्यावरण के क्षेत्र में एक विशेष योगदान था इनका। चौथा जो पद्मश्री मिला हुआ है बुलू इमाम को मिला हुआ है, समाज में इनका जो सामाजिक कार्य बहुत उल्लेखनीय कार्य किए थे उसके लिए बुलू इमाम को पद्मश्री इस बार दिया जा रहा है। पद्म भूषण सिर्फ एक ही व्यक्ति को मिला है, करिया मुंडा को। बाकी डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो रांची के रहने वाले हैं, उनको पद्मश्री, जमुना टुडू और बुलू इमाम को पद्मश्री दिया जाएगा। क्लियर है? बुलू इमाम आपको बता दें हजारीबाग के हैं, जो एसपी मुखर्जी मतलब डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी रांची के हैं, और जमुना टुडू आपका जमशेदपुर के हैं। क्लियर है? इसमें जो डेटा दिया हुआ है इसको ध्यान में रखिए। करिया मुंडा पर हम लोग इसमें विस्तार से चर्चा करेंगे, तो चलिए उस पर हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि वो राजनीति से जुड़े हुए हैं और एक विशेष झारखंड के, मतलब कि जब झारखंड अलग हुआ उससे पहले से ही वो सांसद बहुत बार रह चुके हैं, तो इसलिए उनका एक हमारे क्षेत्र के लिए, हमारे राज्य के लिए एक विशेष योगदान रहा है, तो उसके बारे में हम लोग अच्छे से जान लेते हैं। खूंटी से भाजपा, जो भाजपा सांसद करिया मुंडा है, उनको पद्म भूषण दिया गया है। अब तक खूंटी से वो आठवीं बार, आठवीं बार वो सांसद रह चुके हैं। लास्ट उनका 2014 था। पहला जो उन्होंने जीता था वर्ष 1977 में जीता था, उसके बाद 1989, फिर आपका 1991, 1996, 1998, 1999 और 2009 और 2014 और 2019 में वो चुनाव लड़े ही नहीं, उनकी जगह पर अर्जुन मुंडा लड़े और वो चुनाव जीते, वो भी बीजेपी से ही हैं और कैबिनेट में भी केंद्रीय मंत्री है जनजातीय मामले के। केंद्र में अटल बिहारी वाजपेयी के सरकार के तीन बार मंत्री भी रह चुके हैं और 2009 से 14 तक लोक सॉरी लोस के उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं। 26 अप्रैल 1936 को खूंटी के अनीगड़ा गाँव में उनका जन्म हुआ था और उन्होंने जो अपना शिक्षा प्रा-, प्राप्त की थी रांची विश्वविद्यालय से की है। इसको ध्यान में रखिएगा, उनका जन्म 20 अप्रैल 1936 को खूंटी के अनीगड़ा गाँव में उनका जन्म हुआ था और रांची विश्वविद्यालय से उन्होंने शिक्षा प्राप्त किया है। भाजपा में वो राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर वो दो बार रह भी चुके हैं और साथ ही आपका अनुसूचित जनजाति मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष पर भी पदों पर कार्य कर चुके हैं और जो अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में केंद्र में वो करिया मुंडा कैबिनेट मंत्री भी रह चुके हैं। इंदिरा गांधी के जो आपातकाल लगाया गया था 1977 के बाद करिया मुंडा ने पहली बार जनता के पार्टी के टिकट पर खूंटी से जीत दर कर संसद पहुँचे थे। क्लियर है? पहली बार उन्होंने 1977 में अपना संसद का सीट पाया था। क्लियर है? इसको याद रखिएगा, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो आज का करंट अफेयर्स में हम लोग जो डिस्कस करेंगे थर्ड, वह है आपका हजारीबाग में दूसरा देश का दूसरा कृषि अनुसंधान केंद्र खुला हुआ है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। अब ये हजारीबाग में कहाँ, गोरिया कर्मा गांव, बरही के गोरिया कर्मा गाँव में इसका स्थापना किया गया, जिसका उद्घाटन जो तत्कालीन जो उस समय के केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री राधा मोहन सिंह थे, उनके द्वारा किया गया था।
अब बात करते हैं भारतीय कृषि अनुसंधान जो परिषद जो हजारीबाग में यह स्थापित किया गया है, उसका मुख्य उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है। तो आपको बता दें, ये जो कृषि अनुसंधान केंद्र स्थापित किया गया है, वहां पर कृषि से संबंधित, कृषि एवं कृषि से संबंधित अनुसंधान भी कराया जाएगा, रिसर्च भी कराया जाएगा और अध्यापन भी कराया जाएगा। पाठ्य भी वहां पर होगा, जिसमें कि स्नातकोत्तर विभाग से लेकर पीएचडी वगैरह सारे चीज वहां पर डिपार्टमेंट बनाए गए हैं। इसके अलावा रिसर्च भी होगा। और साथ ही एक चीज और ध्यान रखिए, कृषि और कृषि से संबंधित, मतलब कि कृषि के अलावा अन्य एक्टिविटी है, जैसे कि मुर्गी पालन, सुअर पालन और अन्य एक्टिविटी, वो सारे कार्य कृषि अनुसंधान केंद्र जो अभी हजारीबाग में स्थापित हुआ है, वहां पर ये सारे कार्य होंगे। क्लियर है? आपको बता दें जो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद है, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। एक बोल सकते हैं कि उसी के तहत ये हजारीबाग में ये स्थापित किया गया है और ये देश का दूसरा भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान है। नेक्स्ट आपका फोर्थ जो करंट अफेयर्स है वह है आपका झारखंड इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल। इसका आयोजन खेलगांव रांची में किया गया था। इसमें जो फुलमनिया जो एक नागपुरी फिल्म है वो सबसे ज़्यादा इसका फेमस रहा था। नागपुरी भाषा में निर्मित फिल्म फुलमनिया का चयन एक फरवरी से शुरू हो रहे झारखंड इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल की ओपनिंग फिल्म के रूप में किया गया है। ओपनिंग फिल्म के रूप में ये फुलमनिया का ही सिलेक्शन किया गया था। बता दें आपको जो फुलमनिया है एक आपका झारखंड में जो घटित एक सच्ची घटना पर ये आधारित एक फिल्म है। इसमें डायन प्रथा के बारे में बताया गया है। चूंकि आप देख रहे हैं झारखंड, बिहार वगैरह ये सब हो गया, उड़ीसा वगैरह, यहाँ पर देखिएगा खासकर झारखंड का क्या हम बात करें तो यहाँ पर डायन प्रथा और जो अंधविश्वास पर जो अभी भी लोग हैं जो गांव वगैरह में या फिर बहुत सारे ऐसे भी जगह देखा जाता है कि उम्मीद नहीं था फिर भी वहाँ पर ये अंधविश्वास वगैरह चीज़ों को देखा जाता है, तो उसी पर यह फिल्म बनाया गया है। इसको ध्यान में रखिएगा, एग्जाम में प्रश्न यहाँ से क्या पूछा जा सकता है। जो प्रश्न यहाँ से पूछा जा सकता है पहला कि ये झारखंड इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया था, तो खेलगांव रांची में। और इसमें जो मुख्य रूप से जो शामिल किया गया था झारखंड का जो नागपुरी फिल्म वो कौन सा था, वो था आपका फुलमनिया, जिसमें और ये फुलमनिया जो में किस चीज़ को दिखाया गया है, किस घटना पर ये फुलमनिया आधारित है, तो उसमें बहुत सारे ऑप्शन रहेंगे, उसमें आपको ध्यान रखना है सिर्फ डायन प्रथा भी हो सकता है या फिर अंधविश्वास भी, इसको भी शामिल किया जा सकता है, दोनों वर्ड सेम है। नेक्स्ट जो हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे, जो तीन यहाँ पर शहर हैं उनको स्वच्छता के क्षेत्र में एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया है केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और वो झारखंड के तीन शहर हैं, देवघर, चास और साहिबगंज।
राज्य के जो तीन शहर है, चास, हजारीबाग, बोकारो को स्वच्छता के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने के लिए केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय ने एक्सीलेंस अवार्ड दिया है। चास का जितना भी पूरा शहर है उसे यह अवार्ड दिया गया है, चूंकि डिवीजन किया गया था। एक्चुअली जो ये एक्सीलेंस अवार्ड मिला हुआ है वहाँ पर काम करने के तरीका के बेसिस पर मिला हुआ है कि आप स्वच्छता के क्षेत्र में कितना योगदान किए हैं। तो इन शहर में क्या किया गया था कि एरिया लेवल फेडरेशन बनाया गया था। अब ये एरिया लेवल फेडरेशन होता क्या है इसे जानना होगा। एरिया लेवल फेडरेशन होता है जैसे कि आप देखे होंगे कि बैंकों में जो सखी मंडल वगैरह होता है, ग्रुप वगैरह, क्लियर है, उसी के बेसिस पर इसमें क्या होता है, दस महिलाओं को सखी मंडल मिला के एक एरिया लेवल फेडरेशन बनाया जाता है। एक ही शहर में बहुत सारे एरिया लेवल फेडरेशन हो सकते हैं और सारे एरिया लेवल उस शहर का जितना भी एरिया लेवल फेडरेशन है उन सबको मिला के सिटी लेवल फेडरेशन होता है। तो जो चास को मिला हुआ है सिटी लेवल फेडरेशन के बेसिस पर दिया गया है और देवघर और जो साहेबगंज को एक्सीलेंस अवार्ड मिला हुआ है एक एक एरिया लेवल फेडरेशन के आधार पर ये एक्सीलेंस अवार्ड दिया हुआ है। क्लियर है, मतलब कि देवघर और साहेबगंज में सारे एरिया लेवल फेडरेशन का अच्छा योग सहयोग नहीं था स्वच्छता में, इसीलिए सिटी बेसिस पर नहीं दिया गया, उनको एरिया लेवल फेडरेशन पे दिया गया। जबकि चास जो है आपका उसको सिटी लेवल मतलब पूरे शहर का ये एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया है। क्लियर है। पंद्रह फरवरी 2019 को केंद्रीय शहरी विकास मंत्री द्वारा इन्हें पुरस्कृत किया जाएगा। इन्हें महिला एवं स्वयं सहायता समूहों के माध्यम से स्वच्छता के बेहतर काम के लिए यह पुरस्कार मिलेगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है। इससे प्रश्न पूछा एक ही जा सकता है कि हाल ही में कितने लाख तक रुपए के लिए सरकार ने घोषणा किया कि पंचायतें को ये राशि दिया जाएगा और उस राशि को वो खर्च कर सकते हैं। तो इसका अमाउंट जो है आपका पाँच लाख रुपए है। अब क्या होगा कि पंचायत के बेसिस पर हर साल आपका मुखिया को पाँच लाख रुपए मिलेगा और वो अपने पंचायत स्तर पर जो खर्चे करने के लिए उन पैस, इन पैसों का वो उपयोग कर सकता है। इसकी स्वीकृति जो ग्रामीण विकास मंत्री नीलकंठ सिंह मुंडा है उन्होंने इसका घोषणा की थी और बाद में इसकी स्वीकृति भी दी है। अब इन पैसों को क्या किया जाएगा गांव, जैसे कि आप शहर में आते हैं तो बहुत सारी चीज़ों को देखने को मिलती है जो कि गांव में नहीं होती है, जैसे कि स्ट्रीट लाइट हो गया, सोलर पावर हो गया, या फिर जो पानी टंकी हो गया, फिर सड़क निर्माण हो गया, वो सारे चीज़ गांव में अक्सर नहीं देखने को मिलती है। तो क्या किया जा रहा है कि ये पैसे हर पंचायत को दिया जाएगा और वो पंचायत इन सारे कामों के लिए, जैसे कि स्ट्रीट लाइट बनाना गांव में, सोलर पावर वगैरह संचालित जो पानी टंकी है, सड़क निर्माण वगैरह किया जा सकता है।
जो मुखिया आदि, मुखिया आदिवासी, गैर आदिवासी, गैर दलित गांवों में चौदहवें वित्त आयोग की राशि से इन कार्यों को करे। अगले वित्तीय वर्ष में 1200 आदिवासी गांवों में पानी पहुंचाने का लक्ष्य भी रखा गया है। इन सारे पैसों का यूज कर इसी चीज में किया जाएगा। नेक्स्ट जो आज का करंट अफेयर्स है वह है आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। झारखंड में सात नए सोने के भंडार मिले हैं जहां से हजारों टन सोने मिलने की संभावना है। ये जो सर्वेक्षण किया गया है, ये सबसे पहले ये डाटा को जुटाया जाता है, इसके लिए काम किया जाता है भारतीय भूगर्भ सर्वेक्षण यानी जीएसआई। यह एक तरह का बोल सकते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन है, संस्था है, जिसका काम ही होता है पूरे देश में जहां-जहां से मिल सकते हैं जो आपका खनिज वगैरह या फिर जो नए भंडार मिल सकते हैं सोना का, डायमंड का या फिर जो भी, उनका काम होता है सर्वेक्षण करना, वहाँ से चट्टानों का नमूना वगैरह लेते हैं, उसके बाद सरकार को रिपोर्ट पोस्ट करते हैं। तो उसी आधार पर ये सारे चीज़ उनके द्वारा भारतीय भूगर्भ सर्वेक्षण के द्वारा ये सर्वे किया गया था, वहाँ पर नमूना लिया गया था, जांच किया गया था। तो उसमें पाया गया कि वहाँ के जो चट्टाने हैं उनमें सोने के कण पाए गए थे। अब ये सात जगह कौन-कौन से हैं? सिंहभूम इलाके के ही सारी जगह है, ईचागढ़, जोजोडी, भेंगम, फुलझड़ी, मोर्चा गोरा, ओटिया, टैबो और लुका पानी, इस सारे जगहों पर सोने के भंडार मिले हैं। इस प्रकार आप बोल सकते हैं कि झारखंड में कुल, कुल सोने की भंडारों की संख्या सत्रह हो गई है, इन सारे को मिला के। आपको बता दें 2014 में भी आपका या फिर 2013 में पांच नए भंडार मिले थे, इस बार आपका सात नए भंडार मिले और पहले से भी कुछ भंडार थे सोने के भंडार जिनके बारे में पता था। अब ये भंडार कहाँ पर स्थित है? ईचागढ़ के पास स्थित स्वर्ण भंडार सरायकेला खरसावां जिले में ये स्थित है, जिन्होंने हमने नाम बताया जोजोडी, भेंगम, फुलझड़ी, मोर्चा गोरा और ओटिया। थोड़ा नाम थोड़ा अलग है लेकिन आपको याद रखना एग्जाम में पूछा जा सकता है। सरायकेला खरसावां में जो झील जो जगह पर मिला हुआ है आप देख सकते हैं, यहाँ पर ओटिया जो पूर्वी सिंहभूम जिले में स्थित है और जो जोजोडी है, भेगम है, फुलझड़ी है, मोर्चा गोरा और मोर्चा गोरा है वो खरसावां जिले आपका सॉरी और ओटिया ये पूर्वी सिंहभूम में है स्थित। और ईचागढ़ जो है आपका के पास जो स्वर्ण भंडार मिले हैं वो आपका सरायकेला खरसावां में है और जो टैबो है आपका वो जमशेदपुर के टैबो घाटी में है। तो आपका यहाँ पर one two three four five six और ये टैबो जो जमशेदपुर में है सेवन। तो मतलब सरायकेला खरसावां में एक, पूर्वी सिंहभूम में आपका पांच और जो आपका जमशेदपुर में मिला हुआ है एक नए सोने के भंडार मिले हुए हैं।
जैसा कि हमने बताया कि कुल ज्ञात सोने की भंडारों की संख्या आपका सत्रह हो गया है। दरकोचा और लोवा में भी दो जगह पहले से ही सोने का खनन हो रहा है। चाईबासा ज़िले के परडीहा और परासी में सोने के खान की जो नीलामी भी हो चुकी है, यहाँ अभी खनन शुरू नहीं हो पाया है। जमशेदपुर के जो भीतर डारी में खोने सोने की खजान की खान की मात्रा का पता लगाने का काम अभी भी चल रहा है। मतलब कि जमशेदपुर के और भी कई क्षेत्र है जहाँ पर सोने की खान मिल सकते हैं, तो उसका भी ये ये जो आपका भारतीय भूगर्भ सर्वेक्षण है उसके द्वारा जांच किया जा रहा है। 2017 में, सॉरी 2017 में पांच नए भंडार का मिला था, उसमें कुला कु, सॉरी कुबासाल, सोनोपेट, जारगो और सेरंगडीह रांची जिले में है, वहां पर ये सोने के भंडार मिले थे। इसके अलावा जी, जीलीगढ़ा जो खरसावां के पास स्थित है, वहां भी सोने के भंडार मिले थे। तो आज के बस वीडियो में बस इतना ही। और भी इसमें बहुत सारे करंट अफेयर, चूंकि हमने बताया है कि इसमें हमने एट से टेन पार्ट में, टेन लेसन्स में आपको यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे और सारे के सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है। और साथ ही जो डायरेक्शन आपको हर लेसन्स के, हर करंट अफेयर्स के साथ जो बताए जाते हैं उसे आप जरूर फॉलो कीजिएगा, जिससे कि एग्जाम में कोई भी प्रश्न छूटे जाने के चांसेस नहीं रहेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you everyone. और इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, सारा चीज़ वहाँ पर आपको डिटेल दिया जाएगा, जो आपका study notes, online classes, test series या फिर प्रैक्टिस सेट चाहते हैं, भाषा और साहित्य का पेपर चाहते हैं, वो सारे अवेलेबल होंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you everyone. और साथ ही आपका जितना ज़्यादा हो सके इन सारे जितने भी वीडियोज़ हैं उनसे शेयर करना ना भूलें, और साथ ही इसे लाइक कीजिएगा, जिससे कि और भी यहाँ पर मेंबर जुड़ सके और उन्हें इसका बेनिफिट मिल सके।